हेलो दोस्तों, welcome back to film Saar. और गाइस आज मैं cadaver मूवी को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। गाइस cadaver का मतलब होता है एक मृत इंसानी शरीर जिसे काटा जाने वाला हो। तो गाइस कहानी शुरू होती है एक ऐसे वर्ल्ड में जहाँ न्यूक्लियर डिजास्टर हो चुका है और चारों ओर बस तबाही ही तबाही दिख रही है, चारों ओर डेड बॉडी सड़ रही हैं। इस सिचुएशन में कहानी एक फैमिली पे फोकस करती है। लियो, जैकोब और उनकी बेटी एलिस, वो तीनों एक दूसरे की हिम्मत बनके एक सिचुएशन में सर्वाइव करने की कोशिश कर रहे हैं जहां किसी के पास ना फूड है, ना शेल्टर, ना सेफ्टी, ना जॉब्स। उन्होंने काफ़ी दिनों से कुछ ठीक से खाया भी नहीं था। वो लोग टेबल पे बैठकर ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं लेकिन खाने के लिए कुछ नहीं बचा था। तभी बाहर एक आदमी ये ऐलान करता है कि हमारे होटल में एक शो है आज, जहां सबके लिए इनफ फूड है और एंटरटेनिंग नाइट भी है। जैकोब को थोड़ा शक था कि ऐसी सिचुएशन में जहां किसी के पास फूड नहीं है, कोई किसी को भरपेट खाना कैसे खिला सकता है। लेकिन वो सब चले ही जाते हैं क्योंकि बहुत दिनों से भूखे थे। एंट्री पे उन्हें पता चलता है कि बच्चे अलाउड नहीं हैं, लेकिन तभी होटल का ओनर मैथ्यूज आता है और एलिस को बड़े प्यार से देख के बोलता है कि क्या तुम मेरा वंडरलैंड देखना चाहोगी, और उसे अलाउड कर देता है। वो होटल काफ़ी आलीशान था और वो लोग काफ़ी खुश और एक्साइटेड भी थे, आखिर इतने दिनों बाद जो इतना टेस्टी खाना मिलने वाला था। वेटर सबके लिए बहुत ही लजीज मीट सर्व करता है और सब लोग पेट भर के खाते हैं। फिर मैथ्यूज की एंट्री होती है, वो सबको welcome करता है और बोलता है कि अब जो यहाँ शो होगा जो कि बाकी नॉर्मल शो से एकदम अलग होगा। यहाँ एक्टर स्टेज पे नहीं बल्कि आप लोगों के बीच एक्ट करेंगे and it's totally up to the audience कि वो किसको फॉलो करना चाहते हैं। और गेस्ट को एक गोल्डन मास्क दिया जाएगा जो कि सबको थ्रू आउट the show पहनना होगा ताकि ऑडियंस और एक्टर्स में डिफ्रेंशिएट हो सके। और अब एक्ट शुरू होता है और लियो की फैमिली रकेल नाम की एक एक्टर को फॉलो करने लगते हैं। बीच बीच में वो लोग और भी रूम्स देखते हैं जहां और भी एक्टर्स अपना पार्ट प्ले कर रहे थे। एक रूम में रकेल मैथ्यूज एक्ट कर रहे थे। अब रकेल आगे जाती है और वो लोग उसको फॉलो करते हैं और हम देखते हैं कि गेस्ट धीरे धीरे गायब होते जा रहे थे। थोड़ी देर बाद एलिस अपने पेरेंट्स से थोड़ा दूर निकल जाती है और गायब हो जाती है। लियो और जैकोब डेस्परेटली अपनी बेटी को ढूंढने लगते हैं। उन्हें एक रूम से एलिस की चिल्लाने की आवाज़ भी आती है लेकिन वहाँ कोई नहीं था। वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और पूरे होटल में पागलों की तरह उसे ढूंढने लगते हैं। एलिस को ढूंढते टाइम लियो को एक रूम में एक पेंटिंग दिखती है जिसमें एक लैम्प का कटा हुआ सर एक प्लेट में रखा हुआ था। अब गाइस ऐसी पेंटिंग हमें मूवी में बहुत जगह दिखाई जाती हैं। लियो उस पेंटिंग की तरफ ध्यान से देखती है तो उस लैम्प की आंखें एकदम ब्लिंक करती है और लियो काफी ज्यादा डर जाती है। वो लोग इसे एक भ्रम समझ के आगे बढ़ते हैं। अब लियो और जैकोब एक मेकअप रूम में पहुंच जाते हैं जहां एक आदमी उनके सामने अपना गला काट लेता है, लेकिन वो एक्टिंग कर रहा था। आगे हमें दिखाया जाता है कि लियो कुछ सफाई करने वाले लोगों का पीछा करती है। वो देखती है कि कुछ लोग बहुत सारे कपड़ों को जला रहे थे। थोड़ी दूर जाके एक आदमी जैकोब को पकड़ लेता है और उसकी गर्दन पे चाकू रख देता है। ये वही था जिसने अपनी गर्दन काट के मरने की एक्टिंग की थी, लेकिन वो लोग उससे बच के भागते हैं।
अब लियो और जैकब अलग अलग हो जाते हैं। लियो एक किचन में पहुंच जाती है जहां वो देखती है कि किचन में सब कुछ नकली था। अब उस एक्टर से बचने के लिए लियो एक रूम में छुप जाती है। वहां वो न्यूज़पेपर पे हेडिंग देखती है कि फेमस डायरेक्टर की बेटी आग में जलकर मारी गई और डायरेक्टर ने वही होटल खरीद लिया। अब वहां से निकल के लियो देखती है कि मैथ्यूज एक्टर्स को कुछ समझा रहा था और वो ये बोल रहा था कि आप सबको ऐसी एक्टिंग करनी है कि गेस्ट को एकदम रियल लगे और कुछ पता ना चले। अगर उन्हें टाइम से पता चल गया तो वो हमारे ऊपर हावी हो सकते हैं। मैथ्यूज और रकेल की बातों से हमें पता चलता है कि वो रकेल को ठीक से ट्रीट नहीं करता था। लियो खिड़की से झांक के देखती है कि नए सेट ऑफ गेस्ट आ रहे हैं जैसे वो लोग आए थे पहले। लियो एक रूम में वहीं लैम्प के कटे सर वाली पेंटिंग देखती है और उसे उसमें एक बटन दिखता है। उसे प्रेस करती है तो शॉकिंगली वो एक सुनसान टनल में गिर जाती है, जहां लियो देखती है कि टनल में आने के लिए काफी सीक्रेट गेट्स हैं जो होटल से कनेक्टेड हैं और वहां वो कुछ होल्स भी देखती है जिसमें से देखने से होटल दिख रहा था। और गाइस ये वही होल्स थे जो लैम्प की पेंटिंग के थ्रू बने हुए थे और लियो को एक आंख ब्लिंक करती दिखाई दी थी। इसका मतलब ये हुआ कि टनल से कोई होटल में गेस्ट पर नजर रख रहा था। थोड़ी आगे चल के लियो जो देखती है उसे देखने के बाद तो उसके पैरों तले जमीन ही खिसक जाती है। वो थी रियल किचन जहाँ मीट कुक हो रहा था। पर किसका मीट? इंसानों का मीट। इंसानों की बॉडी के छोटे छोटे टुकड़े करके उन्हें कुक किया जा रहा था। और ये वही लोग थे जो गेस्ट बन के आए थे। अब हमें दिखाया जाता है कि लियो पकड़ी गई और मैथ्यूज ने उसे उल्टा लटकाया हुआ था, जहां और भी कई डेड बॉडीज लटक रही थी। मैथ्यूज लियो को बोलता है कि तुम्हारे अलावा आज तक यहाँ कोई नहीं पहुंचा है, तुम ही अकेली सर्वाइवर हो, इसलिए हमें ज्वाइन कर। मैथ्यूज उसे एलिस की फ्रॉक भी दिखाता है जिसमें ब्लड लगा हुआ था और जिसे देख के लग रहा था कि मैथ्यूज ने एलिस को भी मार दिया है। लियो मना कर देती है उन्हें ज्वाइन करने से। जब वो लोग उसे मारने वाले होते हैं तो वहाँ जैकब आ जाता है और हमें पता चलता है कि जैकब भी उन्हें ज्वाइन कर चुका है, क्योंकि वैसे भी होटल के बाहर कुछ नहीं बचा था, यहीं रह के वो सर्वाइव कर सकते थे। और लियो को भी कन्विंस करता है, लेकिन लियो नहीं मानती। अब एक स्टाफ का आदमी जैकब को चाकू देता है कि लियो की गर्दन काटने के लिए, लेकिन जैकब उस पर ही अटैक कर देता है और लियो को बचा लेता है। अब पीछे से एक आदमी आके जैकब को स्टैब कर देता है और जैकब बेचारा मारा जाता है। और अब वो आदमी लियो के पीछे भागता है, लेकिन लियो जैसे तैसे उस आदमी को मारने में सफल हो जाती है। अब लियो वहां से निकलती है और मेन जगह पहुंचती है जहां और गेस्ट आए हुए थे। लियो मैथ्यू से बोलती है कि बताओ मेरी बेटी कहाँ है, क्योंकि उसकी फ्रॉक पे जो ब्लड लगा था वो नकली था। बताओ एलिस कहाँ है, वरना मैं तुम्हारा सबके सामने राज खोल दूंगी। लियो अब सबको बताने लगती है कि मैथ्यूज कोई डायरेक्टर नहीं है बल्कि मर्डरर है और ये आप सबको भी मार देगा और बस मारेगा ही नहीं बल्कि आपको पका के दूसरे गेस्ट को खिला भी दिया जाएगा।
सब हंसने लगते हैं और उसे एक्टिंग समझते हैं, लेकिन लियो इस बात का फायदा उठा के सारे गेस्ट को अपने पीछे ले जाती है और सबको टनल तक ले जाके दिखाती है कि असल में यहाँ चल क्या रहा है। इवन एक्टर्स को भी ये बात नहीं पता थी। और सब लोग मिलके होटल को तोड़ने लगते हैं और स्टाफ को ओवर पावर कर लेते हैं। रकेल, जिसको मैथ्यूज बहुत बुरी तरह ट्रीट करता था, ये सब पता लगने के बाद वो मैथ्यूज को स्टैब कर देती है। लियो पूछती है मेरी बेटी कहाँ है? मैथ्यूज मरते हुए बोलता है कि एलिस बिल्कुल मेरी बेटी जैसी दिखती थी। मैथ्यूज बोलता है कि अब तुम भी अकेली हो जाओगी जैसे मैं हो गया था, और लोग इसे ले जाते हैं। अब लियो को लगता है कि उसकी बेटी सच में मर गई और लियो रोने लगती है, लेकिन तभी एलिस वहां जाती है एकदम सही सलामत, और लियो एलिस को रोते हुए गले लगाती है और प्यार करती है। अब लियो और एलिस वहां से निकल जाते हैं, लेकिन बाहर भी वही वर्ल्ड था, तबाह हो चुका, जहां हर तरफ डेड बॉडीज और दोनों को यहीं सरवाइव करना था। इसी के साथ मूवी खत्म हो जाती है। दरअसल गाइस, मैथ्यूज एलिस को अपने पास रखना चाहता था क्योंकि वो बिल्कुल उसकी बेटी की तरह दिखती थी। मैथ्यूज की बेटी इसी होटल में जलकर मारी गई थी और मैथ्यूज अपने इस दर्द को दूसरों में देखना चाहता था, लोगों को उनकी फैमिली से दूर होते हुए, और इसी से उसका होटल भी चल रहा था। अपने पेन को जस्टिफाई करने के लिए मैथ्यूज ये सब कर रहा था। पूरे होटल में लगी उन पेंटिंग्स का क्या मतलब था? एक लैम्प का हेड एक प्लेट में रखा हुआ। जैसा कि हमने देखा कि होटल के गेस्ट को एक बढ़िया मील दी जाती है और फिर एक गोल्डन मास्क पहना के थिएटर की परफॉर्मेंस को एंजॉय करने को बोला जाता है। ऑफ कोर्स ये एक जरिया था लोगों को टनल में स्मगल करके उन्हें काट के दूसरे गेस्ट को खिलाए जाने का। ये concept clearly survival of fittest को डिपिक्ट करता है। सर्वाइविंग गेस्ट को एक्टर बना दिया जाता था और वो कटा हुआ लैम्प का सर वो असल में गेस्ट को ही सिंबलाइज करता है कि कैसे गेस्ट को भी स्लॉटर होना पड़ेगा अगले सेट ऑफ गेस्ट के लिए। तो गाइस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। प्लीज अगर आपने वीडियो देखी तो कमेंट जरूर करिएगा और बताइएगा कि कैसी लगी, और कोई कमी भी हो तो उसे भी बताइएगा। Guys just a small request, please हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। It's a humble request, please.